Hello everyone, welcome to VKC classes. देखिए बच्चों, आज जो वीडियो हम आपके लिए लेके आए हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आपको पता है कि NCERT ने अपना जो सिलेबस है काफ़ी हद तक डिलीट कर दिया है। यानी अपना जो भी सिलेबस है क्लास 6 से लेकर 12th का, वो पूरा उन्होंने रैशनलाइज किया है। बहुत सारे टॉपिक है जो सिलेबस से उन्होंने परमानेंटली डिलीट कर दिए हैं और बहुत जल्द ही मार्केट के अंदर NCERT की नई बुक्स अवेलेबल हो जाएंगी। उन बुक्स में जो सिलेबस मिलेगा आपको, हम आपको उस सिलेबस के बारे में आज बताएंगे। ठीक है, पहले हम शुरुआत करते हैं हम अपने सब्जेक्ट PHYSICS से, उसके बाद वन बाई वन सिक्स क्लास से लेकर 12th तक के आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो चलिए जल्दी से अपनी पेन कॉपी वगैरह उठा लीजिए और उसमें आप लिखने लग जाइए कि कौन-कौन से सिलेबस जो है वो NCERT ने हटाया है। ठीक है, तो PHYSICS में हम देखें बच्चों तो जो पहला चैप्टर है electric field and electric charge, उसके अंदर से पेज नंबर 227 जितने भी टॉपिक हैं वो सारे टॉपिक ड्रॉप किए हैं, उन टॉपिक को छोड़ दिया गया है। यानी इलेक्ट्रिक चार्ज, इसमें delete only activity with paper strip and making electroscope, ये टॉपिक है वो डिलीट किए गए हैं। कंडक्टर एंड इंसुलेटर, इसमें सिर्फ delete only concept of earthing, यानी अर्थिंग का जो कंसेप्ट है सिर्फ उसको डिलीट किया गया है। इसके साथ charging by induction topic number 1.4 इसको डिलीट कर दिया है। ठीक है, इसके साथ पेज नंबर 47 से 50 के अंदर जो भी एक्सरसाइज हैं, एक्सरसाइज 1.13 और 1.25 और 1.34 इनको हटाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट जो चैप्टर है second chapter electrostatic potential and capacitance, इसमें पेज नंबर 81 के ऊपर, उसके साथ साथ पेज नंबर 87 से 92 इन टॉपिक को हटाया गया है। ठीक है, और देखिए कौन से हैं इसमें, 2.15 topic energy stored in capacitor, इसकी डेरिवेशन कट की है सिर्फ, और एक्सरसाइज में 2.12 से 2.36 ये एक्सरसाइज के क्वेश्चन है, इनको हटाया गया है। ठीक है, पेज नंबर 102 से 103 के अंदर जो चैप्टर थर्ड है हमारा करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसमें रेजिस्टिविटी ऑफ वेरियस मटेरियल जो टेबल थी 3.1, 3.2, कार्बन रजिस्टर, कलर कोडिंग, इनको हटाया गया है। इसके साथ पेज नंबर 107 से 109 के ऊपर कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर सीरीज और पैरेलल में इस टॉपिक को हटाया गया है। 112 और 13 नंबर पेज के ऊपर एग्जांपल 3.5 है, इसको भी हटा दिया गया है। इसके साथ 120 से 124 नंबर पेज के ऊपर टॉपिक है मीटर ब्रिज और पोटेंशियोमीटर, इसको भी हटाया गया है। 127 से 131 के ऊपर है एक्सरसाइज 3.3, 3.4, 3.10, 3.12, 3.14 से लेकर 3.23 तक इन क्वेश्चंस को हटा दिया गया है। ठीक है, तो अभी बात करते हैं chapter number 4 moving charge and magnetism. इसके अंदर पेज नंबर 135 के ऊपर टेबल 4.1 है, वो हटाया गया है। 140 से 142 के अंदर topic number 4.41 velocity selector, cyclotron, the toroid, 152 से 153 के ऊपर है टोरॉइड का टॉपिक, और एक सौ बासठ से एक सौ तिरसठ के ऊपर है magnetic dipole moment of revolving electron, इनको हटाया गया है। इसके साथ पेज नंबर 170 से 172 के ऊपर एक्सरसाइज है 4.14 से लेकर 4.28, इन एक्सरसाइज को रिमूव कर दिया है। चैप्टर 5 की बात करें हम मैग्नेटिज्म एंड मैटर, तो इसमें पेज 176 से 170 के बीच में जो भी टॉपिक है उन टॉपिक को हटा दिया गया है। और टॉपिक है इसमें bar magnet as an equivalent solenoid, इसमें जो मैथमेटिकल ट्रीटमेंट है वो हटाया गया है। Dipole in uniform magnetic field, इसमें भी मैथमेटिकल ट्रीटमेंट है उसको हटा दिया गया है। पेज नंबर 180 के ऊपर है एग्जाम्पल 5.4 और 185 से 189 के बीच में जो टॉपिक हैं 5.4 अर्थ मैग्नेटिज्म, 5.41 magnetic declination and dip angle, इनको हटाया गया है। पेज नंबर 191 के ऊपर टेबल है 5.2, इसको हटाया गया है। 194 से 196 के ऊपर टॉपिक है पैरामैग्नेटिज्म, इसमें सिर्फ क्यूरी लॉ को रिमूव किया है। फेरोमैग्नेटिज्म में क्यूरी टेम्परेचर और जो हाई स्ट्रेसेस कर्व मिलता था वो टॉपिक हटाया गया है।
परमानेंट मैग्नेट एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट है, इसको भी रिमूव किया है। बात करें इस चैप्टर में एक्सरसाइज की, तो पेज नंबर 200 से लेकर पेज नंबर 203 के ऊपर 5.1, 5.2, 5.9 से 5.11 और इसके बाद 5.13 से 5.25 के अंदर जो प्रॉब्लम है उनको भी रिमूव किया है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चैप्टर 6 पेज 215 से 219 के बीच में जो टॉपिक है एनर्जी कंसिडरेशन एक क्वांटिटेटिव स्टडी, इसको हटाया गया टॉपिक 6.7 और एडी करंट का टॉपिक 6.8 रिमूव कर दिया है। नेक्स्ट है पेज नंबर 230 से 232 के अंदर एक्सरसाइज है 6.6, 6.10, 6.17, इन टॉपिक को रिमूव किया है। इसके बाद पेज नंबर 240 के ऊपर है magnetism and demagnetization, sorry magnetization and demagnetization of an inductor, इसको हटाया गया है। पेज नंबर 243 इसके ऊपर charging and discharging of a capacitor, इसको भी हटाया गया है। चैप्टर 7 की अगर बात करें अल्टरनेटिंग करंट, तो पेज नंबर 246, 247 इसके ऊपर एलसीआर का टॉपिक है एनालिटिकल सॉल्यूशन, इसको हटाया गया है। और नेक्स्ट है 249 से लेकर 251 के ऊपर 7.6.3 resonance, delete only sharpness of resonance, सिर्फ यही टॉपिक हटाया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं पेज नंबर 255 से 259 के अंदर है एलसी ऑसिलेशन, टॉपिक को रिमूव कर दिया है। और पेज 266 से 268 के ऊपर एक्सरसाइज दे रखी है, वो ये एक्सरसाइज है, उनको हटाया गया है। 7.6, 7.7, 7.10, 7.12 से लेकर 7.26 तक। अब बात करते हैं चैप्टर नंबर 8 इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के अंदर पेज नंबर 273 से 274 एग्जाम्पल 8.1 और 276 से 278 8.3.2 nature of electromagnetic wave, delete only about either page 277, यानी 277 के जो पेज हैं वो हटा दिए गए हैं इसमें। नेक्स्ट 279 से 280 के ऊपर एग्जाम्पल नंबर है 8.4 और 8.5 ये हटाया है। एक्सरसाइज में है टॉपिक 8.11 से लेकर 8.15 इन टॉपिक को हटाया गया है एक्सरसाइज के अंदर से। अभी हम बात करते हैं PHYSICS का पार्ट टू, जो कि चैप्टर नाइन से स्टार्ट होता है। इसमें पेज 318 के ऊपर रिफ्रैक्शन, इसमें क्या डिलीट किया है रिफ्रैक्शन में? Delete only advance sunrises and delay sunset, इस टॉपिक को हटाया गया है। इसके साथ 321 322 नंबर पेज के ऊपर है मिराज और डायमंड, ये टॉपिक भी हटा दिया गया है, जो कि पेज 321 और 322 पर है। 332 से 335 नंबर पेज के ऊपर कुछ नेचुरल फिनोमिनन है ड्यू टू सनलाइट, जैसे कि रेनबो, स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ये टॉपिक हटाए हैं। 346 नंबर पेज के ऊपर एक्सरसाइज है 9.18, इस टॉपिक को भी हटाया गया है। इसके बाद तीन सौ अट्ठावन से तीन सौ उनसठ पेज के ऊपर है डॉपलर इफेक्ट, ये भी टॉपिक गया। तीन सौ उनसठ नंबर पेज के ऊपर एग्जाम्पल है एक टेन पॉइंट वन, इस टॉपिक को हटा दिया गया है। और तीन सौ तिरसठ से तीन सौ सड़सठ के अंदर टॉपिक है interference of light wave Young's experiment, इसके अंदर कहता है retain the final expression for dark and bright fringes but delete the derivation. इसने क्या किया है, सिर्फ इनकी फाइनल एक्सप्रेशन आपने ध्यान रखनी है, जो डेरिवेशन है वो डिलीट कर दी गई है और एक्सप्रेशन जो है फ्रिंज विड्थ की वो भी डिलीट कर दी गई है। पेज तीन सौ अड़सठ से तीन सौ इकहत्तर के अंदर जो टॉपिक हैं वेव ऑप्टिक्स के अंदर चैप्टर नंबर टेन में डायफ्रैक्शन, इसका सिर्फ ओनली क्वालिटेटिव ट्रीटमेंट करना है और बाकी टॉपिक है वो रिमूव किए हैं इसमें। पेज तीन सौ बहत्तर से लेकर तीन सौ छिहत्तर के अंदर जो टॉपिक दे रखे हैं resolving power of an optical instrument, जो कि resolving power of microscope telescope की दे रखी है, वो भी हटा दी गई है। Validity of ray optics topic point ten point six point four topic number तीन सौ उनासी से तीन सौ इक्यासी के अंदर जो है पोलराइजेशन ऑफ स्कैटरिंग, यानी पोलराइजेशन बाय स्कैटरिंग है, ये टॉपिक हटा दिया गया है। पोलराइजेशन बाय रिफ्लेक्शन है, इसको भी हटाया गया है। तीन सौ तिरासी से तीन सौ पचासी नंबर पेज के ऊपर जो टॉपिक है एक्सरसाइज की एक क्वेश्चन है टेन पॉइंट सेवन से लेकर टेन पॉइंट टू वन, वो सारे टॉपिक है हटा दिए गए हैं। तीन सौ अठासी नंबर पेज के ऊपर टेबल नंबर इलेवन पॉइंट वन और तीन सौ सतानवे नंबर पेज के ऊपर एग्जाम्पल है इलेवन पॉइंट थ्री, ये टॉपिक भी हटा दिए गए हैं।
जो इलेवन चैप्टर है dual nature of matter and radiation 404 से 400 से लेकर 404 नंबर पेज तक। Wave nature of matter, delete only derivation for de Broglie wavelength, accelerated electron and Heisenberg uncertainty principle, ये टॉपिक हटाए गए हैं। डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट है, ये भी हटा दिया गया है। ये तो पहले ही हटा दिया गया था, सिर्फ इसका क्वालिटेटिव आइडिया था, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन वो पहले भी हटा दी थी। अपेंडिक्स 11.1 में history of wave particle flip flop, इसको भी रिमूव कर दिया गया है। 407 से 413 के ऊपर ये एक्सरसाइज दे रखी है। 11.5, 11.7, 11.12 से लेकर 11.14 तक। इसके बाद 11.16, 11.17 और 11.19 से लेकर 11.37 तक ये टॉपिक हटाए गए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पेज नंबर 421 से 422, स्पेक्ट्रल सीरीज 12.3.1 का जो टॉपिक है, 424 से 426 के अंदर Bohr model of hydrogen atom, इसमें सिर्फ एक्सप्रेशन आपने करनी है और इसकी डेरिवेशन जो है वो हटा दी गई है। चैप्टर नंबर 12 के अंदर है एटम्स में पेज नंबर चार सौ उनतीस के ऊपर 12.5 टॉपिक है line spectra of hydrogen atom, इसका सिर्फ क्वालिटेटिव ट्रीटमेंट करना है। 430 नंबर पेज के ऊपर एग्जाम्पल है 12.6, ये टॉपिक हटाया गया है। 436 से 437 के अंदर एक्सरसाइज 12.3, 12.11, 12.17 ये टॉपिक भी रिमूव किया गया है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपना 13 चैप्टर न्यूक्लियाई। तो यहाँ न्यूक्लियाई के अंदर 446 से 451 नंबर पेज नंबर है। इसमें law of radioactive decay, alpha decay, beta decay, gamma, nuclear reactor सारे टॉपिक हटाए गए हैं। चार सौ बावन से 455 के अंदर न्यूक्लियर रिएक्टर है ये, और चार सौ बासठ से 466 के बीच में एक्सरसाइज प्रॉब्लम है, वो ये एक्सरसाइज है वो हटा दी गई है इसके अंदर। 13.1, 13.2 और 13.6 से लेकर 10 तक और 12 से लेकर 14 तक, इसके बाद 18, फिर 22 से लेकर 31 तक एक्सरसाइज है वो हटाई गई है। इसके बाद है चैप्टर नंबर 14 सेमीकंडक्टर डिवाइसेज।
ठीक है, semiconductor electronics, material device and simple circuit, इसमें चार सौ पिचासी से चार सौ पचानवे नंबर पेज जो है इसके अंदर special purpose of PN junction diode को कट किया गया है। Digital electronics and logic gate ये भी कट कर दिया गया है। चार सौ सत्तानवे से चार सौ निन्यानवे के अंदर पेज नंबर के ऊपर एक्सरसाइज हैं चौदह पॉइंट सात से चौदह पॉइंट पंद्रह के बीच में, वो सारे टॉपिक्स है वो हटाए गए हैं। इसके साथ चैप्टर नंबर फिफ्टीन है वो परमानेंटली डिलीट कर दिया गया है। कम्युनिकेशन सिस्टम का चैप्टर था वो, ठीक है। तो बच्चों ये सिलेबस जो है आपका वो PHYSICS का सिलेबस था। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में आपको केमिस्ट्री, मैथ्स, हिंदी, इंग्लिश या यूँ कहे क्लास सिक्स से लेकर 12th तक जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट का सिलेबस आपको बताएंगे, करंट में क्या-क्या सिलेबस आपका रहेगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास आप शेयर करें, अपने साथियों के पास शेयर करें। बहुत ही हेल्पफुल वीडियो आपके लिए। आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि जो नेक्स्ट सिलेबस की हम वीडियो डालेंगे वो तुरंत आपके पास पहुंच जाएगी। Thank you.